Hello friends, myself doctor Sunil Tanwar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा, आज हम जानेंगे क्या है pregnancy-induced rhinitis, यानी गर्भावस्था के दौरान जो नेजल ब्लॉकेज होता है, जो स्टफी नोज है। हम बात करेंगे pregnancy-induced rhinitis। बट दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए bell icon and YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। सो दोस्तों, चलिए हम बात करते हैं pregnancy-induced rhinitis। दोस्तों, सबसे पहले हम जानेंगे क्या है pregnancy-induced rhinitis। दोस्तों, pregnancy एक ऐसी चीज़ है जिसमें फीमेल की बॉडी में बहुत सारे चेंजेज आते हैं और हमारे जो नोज़ के अंदर जो हमारी म्यूकस मेम्ब्रेन है हमारे नोज़ की, उसमें इन्फ्लेमेशन के कारण उस नोज़ के अंदर कंजेशन स्टार्ट हो जाता है, नोज़ स्टफी हो जाता है, नोज़ ब्लॉकेज हो जाता है। पेशेंट जब सोता है तब नोज़ और ब्लॉकेज फील करता है। So that is pregnancy-induced rhinitis। दोस्तों, अगर हम बात करते हैं कि ये pregnancy-induced rhinitis क्यों डेवलप होता है, वाई, उसका रीज़न है। दोस्तों, pregnancy में फीमेल की बॉडी में बहुत सारे हार्मोनल चेंजेज होते हैं। ये पार्टिकुलरली एस्ट्रोजन जो हार्मोन होता है, एस्ट्रोजन हार्मोन के कारण है और फ्लूइड जो है बॉडी के अंदर जो है बढ़ता है। एक pregnancy में करीब करीब 11 जो है वो लीटर्स जो है फ्लूइड जो है वो बढ़ता है। उस हार्मोन और फ्लूइड की मात्रा बढ़ने के कारण हमारे नोज़ के अंदर जो हमारी वेंस होती हैं, जो हमारी म्यूकस मेम्ब्रेन होती हैं, वो इंगोग हो जाती हैं, वो फैल जाती हैं और जिसके कारण जो हमारा एयरवे है वो ब्लॉकेज होता है और नेजल डिस्चार्ज स्टार्ट हो जाता है। नंबर तीन, दोस्तों, क्या हम पहचाने, कैसे हम पहचाने कि ये नॉर्मल राइनाइटिस है या pregnancy-induced rhinitis है? दोस्तों, इसको पहचानने का बड़ा एक सही तरीका है। अगर आपको नॉर्मल सिंपल allergic rhinitis है तो आपको पहले से भी आपके नोज़ में नेजल डिस्चार्ज की हिस्ट्री होती है और बार-बार आप उसके लिए दवा लेते रहते हैं, नंबर वन। नंबर टू, अगर नॉर्मल allergic rhinitis अगर आपको दोस्तों होती है तो नॉर्मल allergic rhinitis में अगर आप जैसे ही कोई डीकंजेस्टेंट ड्रॉप वगैरह नोज़ में डालते थे, you just get the immediate relief. But pregnancy-induced rhinitis में जो हम नेजल ड्रॉप डालते हैं, डीकंजेस्टेंट ड्रॉप डाल सकते हैं, डालते हैं, उनका इतना जो है इमीडिएट इफेक्ट नहीं होता। सो नंबर फोर्थ दोस्तों, कैसे मैनेज करें, how we manage the pregnancy-induced rhinitis। दोस्तों, इसको हम दो कैटेगरीज में सीख सकते हैं। नंबर वन, कुछ होम रेमेडीज एंड मेजरमेंट हैं, जिसमें नंबर वन दोस्तों, you just avoid nasal irritants. Nasal irritants that means strong deo, strong perfumes, smoking. ये आपको अवॉइड करने चाहिए जिससे नोज़ के अंदर आपको कम से कम इरिटेशन हो। नंबर दो दोस्तों, रेगुलर एक्सरसाइज। pregnancy के दौरान आपको अपनी गायनेकोलॉजिस्ट के अकॉर्डिंग जो आपको रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए। रेगुलर एक्सरसाइज से भी pregnancy जो इंड्यूस्ड जो rhinitis है उसमें हमें डेफिनेटली रिलीफ मिलता है। नंबर थ्री दोस्तों, जो raise head end of bed, यानी हम जब स्लीपिंग, जब हम सोने जाते हैं तो हमारा जो बेड है उसका एंड जो है वो थोड़ा ऊपर होना चाहिए। या तो आप पिलो लगा सकते हैं वो मैट्रेस के नीचे, या बेड का जो एंड है, हेड एंड है, वो एलिवेट रखना चाहिए जिससे नोज़ के अंदर जो है वो कम से कम कंजेशन हो। फोर्थ दोस्तों, यूजिंग द ह्यूमिडिफायर, कि जो हमारा रूम है उसमें एडिंग लिटिल बिट जो है ह्यूमिडिफिकेशन, जिससे नोज़ के अंदर जो अपना कम इरिटेशन हो, बिकॉज उसमें जब हमारे रूम में जो है एयर में मॉइस्चर होगा तो नोज़ के अंदर इरिटेशन बेसिकली उसमें कम होगा। नंबर फाइव दोस्तों, मेडिकेशंस। जब बहुत आपको ज़्यादा प्रॉब्लम है तो कुछ मेडिकेशंस हैं, जैसे दोस्तों according to the doctor advice हम सिट्रेजन ले सकते हैं, नेजल डीकंजेस्टेंट टैबलेट्स भी ले सकते हैं, बट पार्टिकुलरली बहुत सारी नेजल डीकंजेस्टेंट टैबलेट्स होती हैं उसमें जैसे स्यूडोएफेड्रिन एंड फिनाइल प्रोपालामिन। अगर आप ब्लड प्रेशर से पीड़ित हैं तो वो आपको नहीं लेना चाहिए। आपको एक सिंपल सिट्रेजिन टैबलेट, वो भी आपको डॉक्टर की सलाह से लेनी चाहिए। सो दोस्तों, ये है pregnancy induced rhinitis. I think this information is useful for you, and if you have any questions regarding the pregnancy induced rhinitis, you can ask my comment box. And जाते जाते वीडियो को, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना एंड बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। And thank you for watching.